नमस्कार, आज हम लोग बात करने वाले हैं भारत शासन अधिनियम 1935 की, जिसके बारे में हम व्यापक रूप से कई वीडियो में चर्चा कर चुके हैं, लेकिन आज इसको हम लोग नए सिरे से समझने का प्रयास करेंगे। जैसा कि हम लोग जानते हैं कि अंग्रेजी सरकार ने भारत में संवैधानिक सुधार की दिशा में काफ़ी कदम उठाए थे, जिसे हम लोग 1773 के रेगुलेटिंग एक्ट से लेकर 1935 के भारत शासन अधिनियम के बीच देखते हैं। आज भारत शासन अधिनियम 1935 को एक नई ऊर्जा के साथ, नई टेक्निक के साथ, नए तरीके के साथ सीखने का प्रयास करते हैं। भारत में संवैधानिक सुधार की दिशा में अंग्रेजी सरकार के द्वारा तैयार किया गया यह अंतिम अंतिम सबसे जटिल और सबसे बड़ा दस्तावेज था, बड़ा दस्तावेज था, दस्तावेज था। इतना बड़ा था कि इसमें 321 अनुच्छेद 321 अनुच्छेद, 14 भाग और 10 अनुसूचियाँ थीं अनुसूचियाँ थीं। इसमें प्रस्तावना नहीं था, प्रस्तावना का अभाव था। इसलिए भारत शासन अधिनियम, भारत शासन अधिनियम, भारत शासन अधिनियम उन्नीस सौ उन्नीस सौ उन्नीस के की प्रस्तावना को इसमें जोड़ा गया था। इस प्रकार इसका इंट्रोडक्टरी पार्ट यही है। इसमें कई प्रमुख प्रावधान लाए गए थे। उन सभी प्रावधानों को क्रमवार तरीके से हम लोग समझने का आज प्रयास करेंगे। सबसे पहले हाँ, और अतीत की प्रमुख घटनाओं से भी जोड़ने का प्रयास करेंगे, इंटरलिंक करने का प्रयास करेंगे। आइए देखते हैं। पहला प्रावधान जो था वह था अखिल भारतीय संघ की स्थापना। अखिल भारतीय संघ की स्थापना की स्थापना।
जैसा कि हम लोग जानते हैं, अखिल भारतीय संघ की अवधारणा की प्रस्तुति देशी नरेशों ने की थी प्रथम गोलमेज सम्मेलन के दरमियान। प्रथम गोलमेज सम्मेलन के दरमियान। प्रथम गोलमेज सम्मेलन से इसका मतलब इसका सीधा संबंध है। इसकी व्याख्या की अगर बात करें तो इसके अनुसार 11 ब्रिटिश प्रांत ब्रिटिश प्रांत, छह कमिश्नरी क्षेत्र। और देशी रियासतों को मिलाकर एक अखिल भारतीय संघ का निर्माण किया जाना था, जिसमें ब्रिटिश प्रांतों को शामिल होना अनिवार्य था। अनिवार्यता थी उनके लिए कि उनको शामिल होना ही पड़ता। छह कमिश्नरी क्षेत्रों के लिए भी बाध्यता थी, लेकिन लेकिन एक लूप होल था कि देशी रियासत यदि इसमें शामिल नहीं होना चाहते थे तो वो नहीं हो सकते थे, अर्थात बाध्यता को समाप्त कर दिया गया था। इस प्रकार चूँकि देशी रियासतों ने इस विकल्प का लाभ उठाने की कोशिश की और उन्होंने अखिल भारतीय संघ में बाद में मुकर गए। पहली बार प्रथम गोलमेज सम्मेलन के दरमियान यह प्रस्ताव उन्होंने ही दिया था। जिन 16 देशी नरेशों को प्रथम गोलमेज सम्मेलन के दरमियान आमंत्रित किया गया था लंदन में, लेकिन इस विकल्प को देखने के बाद उन्होंने इसमें शामिल होने से इनकार कर दिया। परिणाम यह निकला कि अखिल भारतीय संघ की जो यह अवधारणा थी वह मूर्त रूप नहीं ले सकी। तो एक प्रावधान तो अस्तित्व में ही नहीं आ पाया। दूसरा प्रावधान जो था, दूसरा प्रावधान था कि केंद्र में द्वैध शासन प्रणाली को लागू किया जाना। द्वैध शासन प्रणाली, द्वैध शासन प्रणाली। जैसा कि हम लोग जानते हैं कि प्रांतों में द्वैध शासन प्रणाली को समाप्त करने की अनुशंसा प्रांतों में इस व्यवस्था इस व्यवस्था की समाप्ति की अनुशंसा साइमन कमीशन ने की थी। साइमन कमीशन ने अनुशंसा की थी कि प्रांतों में जो भारत शासन अधिनियम 1919 के तहत द्वैध शासन प्रणाली लाई गई है, उसको समाप्त कर दीजिए। इस अधिनियम में इस अनुशंसा को स्वीकार करते हुए प्रांतों से द्वैध शासन प्रणाली को समाप्त कर दिया गया, लेकिन केंद्र में इसे लागू कर दिया गया। हम लोग जानते हैं कि द्वैध शासन प्रणाली की अवधारणा का जनक लियोनस कार्टियस को माना जाता है। व्यवस्था का जनक लियोनस कार्टियस को माना जाता है। कार्टियस। उन्होंने अपनी पुस्तक डायरकी में सबसे पहले इस अवधारणा की विस्तृत व्याख्या की थी। अपनी पुस्तक डायरकी में, उसी पुस्तक में जो इन्होंने इस अवधारणा को सबसे पहले प्रस्तुत किया था, वहीं से अंग्रेजी सरकार ने भारत शासन अधिनियम 1900 भारत शासन अधिनियम 1919 में लेकर इसका प्रयोग किया था। इसी पुस्तक से इस अवधारणा को इस अधिनियम में समाहित किया गया था।
खैर, प्रांतों में व्यवस्था की समाप्ति की अनुशंसा साइमन कमीशन ने की थी। इस व्यवस्था का जनक लियोनल कार्टियस, लियोनस कार्टियस को माना जाता है, जिन्होंने सबसे पहले अपनी पुस्तक डायरकी में इस व्यवस्था की विस्तृत व्याख्या की थी और वहीं से इस अवधारणा को ग्रहण करते हुए भारत शासन अधिनियम में उन्नीस सौ उन्नीस में इसे समाहित किया गया था। इस व्यवस्था के तहत देखते हैं कि इस बार जो केंद्र में इस व्यवस्था को लागू किया गया था, उसमें क्या-क्या प्रमुख बातें निहित की गई थीं। सबसे पहले केंद्रीय विषय को केंद्रीय विषय को दो भागों में बांटा गया था। सबसे पहला आरक्षित विषय आरक्षित विषय और दूसरा भाग था वह हस्तांतरित विषय था। हस्तांतरित विषय। आरक्षित विषय के अंतर्गत देश से संबंधित प्रमुख मुद्दे माने जा सकते हैं, जैसे कि प्रतिरक्षा, विदेशी मामले, धार्मिक मामलों में स्पेसिफाइड कर दिया गया था कि केवल ईसाई धर्म से संबंधित मामलों को ही केंद्र सरकार देखेगी, ईसाई धर्म। और भी प्रमुख मुद्दे थे। हस्तांतरित विषय के अंतर्गत वित्त, जन कल्याण से संबंधित सारे विषयों को रखा गया था। जन कल्याण, जन कल्याण, संचार व्यवस्था, परिवहन व्यवस्था और भी कई सारे विषय थे। इस प्रकार केंद्रीय विषय को दो भागों में बांटा गया था, आरक्षित विषय, हस्तांतरित विषय। आरक्षित विषय के अंतर्गत प्रतिरक्षा से संबंधित मामले, विदेशी मामले, धार्मिक मुद्दों में केवल ईसाई धर्म से संबंधित मसलों को इसमें रखा गया था। आरक्षित विषय की बात करें, आरक्षित विषय पर कानून बनाने का जो अधिकार वायसराय को दिया गया था वह अपनी परिषद की सहायता से बनाता था। वायसराय अपनी परिषद की सहायता से बनाता था इस इन विषयों पर कानून, और भारत सचिव के माध्यम से, भारत सचिव के माध्यम से ब्रिटिश सरकार के प्रति उत्तरदायी था, के प्रति उत्तरदायी था, उत्तर, ब्रिटिश सरकार के प्रति उत्तरदायी था। हस्तांतरित विषय पर कानून भी वायसराय ही बनाता था, लेकिन वह मंत्रिमंडल की सहायता से बनाता था। वायसराय अपनी मंत्री परिषद की सहायता से, मंत्री परिषद की सलाह पर इन विषयों पर कानून बनाता था और दोनों मिलकर केंद्रीय विधायिका के प्रति उत्तरदायी थे। केंद्रीय विधायिका के प्रति उत्तरदायित्व था दोनों के सर पर, उत्तरदायी थे। इस प्रकार केंद्रीय <clears throat> केंद्रीय परिषद को, केंद्रीय, केंद्र, केंद्र सरकार की कार्यपालिका को दो भागों में बांट दिया गया। पहला, जो भारत सचिव के माध्यम से ब्रिटिश सरकार के प्रति उत्तरदायी था, और दूसरा जो मंत्री परिषद के साथ मिलकर केंद्रीय विधायिका के प्रति उत्तरदायी था। दो भागों में बांट दिया गया, दोनों के विषय अलग-अलग कर दिए गए। अब बात करते हैं प्रांतों में स्वायत्तता की, जिसके बाद हम लोग समझेंगे इसको और कायदे से। प्रांतों को पूर्ण स्वायत्तता प्रदान कर दी गई और इसे 1 अप्रैल 1937 से लागू किया गया। अर्थात 1 अप्रैल 1937 से प्रांतों में स्वायत्तता लागू की गई। प्रांतों में स्वायत्तता, जिसको 1 अप्रैल 1937 से लागू किया गया। 1 अप्रैल 1937 से लागू किया गया। इसके तहत सबसे पहले प्रांतों में स्वायत्तता का संबंध जो हमारे भारत के इतिहास की विभिन्न घटनाओं से है, वह दो घटनाओं से यह संबंधित है। पहला नेहरू रिपोर्ट, जिसमें यह कहा गया था कि प्रांतों को स्वायत्तता प्रदान की जाए, और दूसरी घटना नेहरू की जिन्ना की चौदह सूत्री मांगों से है, जिसमें जिन्ना ने मांग रखी थी कि सभी प्रांतों को समान स्वायत्तता प्रदान की जाए। तो इस प्रकार इसका सीधा संबंध नेहरू रिपोर्ट और जिन्ना की चौदह सूत्री मांगों से है। संबंध। इसमें प्रांतों को स्वायत्तता दिए जाने के क्रम में यह स्पष्ट कर दिया गया कि प्रांतीय विषय को विधि के दायरे में, अर्थात प्रांतीय विषयों पर कानून बनाने का, प्रांतीय विषय पर कानून बनाने का अधिकार केवल प्रांतों को दिया गया, प्रांतों को दिया गया। केंद्र के हस्तक्षेप को शून्य बना दिया गया, हस्तक्षेप को समाप्त कर दिया गया, केंद्र के हस्तक्षेप को समाप्त कर दिया गया। अर्थात प्रांतीय विषय पर सिर्फ और सिर्फ प्रांत कानून बनाता और केंद्र सरकार उसमें कोई हस्तक्षेप नहीं कर सकती थी।
अब वायसराय वायसराय तो पहले ही भारत सचिव के माध्यम से अंग्रेज़ी सरकार के प्रति उत्तरदायी हो गई थी, ब्रिटिश सरकार के प्रति। प्रांतों के जो गवर्नर थे, वो अब सीधे ब्रिटिश सरकार के प्रतिनिधि के रूप में काम करने लगे, ब्रिटिश सरकार के प्रतिनिधि के रूप में। वायसराय की अधीनता को गवर्नरों पर जो थी पहले, वायसराय की अधीनता को समाप्त कर दिया गया, समाप्त कर दिया गया। अर्थात वा गवर्नर को वायसराय के नियंत्रण से अलग कर दिया गया। अब वो सीधे अंग्रेज़ी सरकार के प्रति उत्तरदायी थे। अगली बात कि स्वायत्तता कैसे दी जाती? स्वायत्तता देने के लिए विषयों का स्पष्ट विभाजन किया जाना अनिवार्य था, जो इस अधिनियम में किया गया। विषयों को प्रांत सूची, संघ सूची, समवर्ती सूची में विभाजित किया गया। विषय का विभाजन, क्योंकि विषय का विभाजन किया नहीं किए जाने की स्थिति में स्वायत्तता का स्पष्टीकरण संभव नहीं था तो विषयों का विभाजन किया गया। विभाजन किया गया। केंद्र सूची, जिसको केंद्र में द्वैध शासन प्रणाली लागू करने के दरमियान आरक्षित विषय और हस्तांतरित विषय में विभाजित किया गया था। प्रांत सूची और तीसरा समवर्ती सूची।
तीन सूचियों में सभी विषयों को <clears throat> विभाजित किया गया। केंद्र सूची में उनसठ विषय रखे गए, प्रांत सूची में चौवन विषय रखे गए और समवर्ती सूची में छत्तीस छत्तीस विषय रखे गए। आपातकालीन शक्तियाँ आपातकालीन शक्तियाँ और अवशिष्ट शक्तियाँ अवशिष्ट शक्तियाँ वायसराय को दी गई, वायसराय को दी गई। अब यहाँ समझने का प्रयास कीजिएगा थोड़ा सा। जब हम लोग 1773 के रेगुलेटिंग एक्ट को समझने का प्रयास कर रहे थे और 1773 के रेगुलेटिंग एक्ट के लाने के कारणों को समझ रहे थे, तो उस समय एक पॉइंट आया था कि तीन प्रेसिडेंसियाँ थी, बंबई, मद्रास और कलकत्ता। तीनों प्रेसिडेंसियों का प्रमुख गवर्नरों को बनाया गया था और ये तीनों गवर्नर एक दूसरे के प्रति उत्तरदायी ना होकर इंग्लैंड में स्थित निदेशक मंडल के प्रति उत्तरदायी थे। अर्थात निदेशक मंडल जो इंग्लैंड में स्थित था वह सेपरेटली सेपरेटली इनको ऑपरेट कर रहा था, जिसके कारण अराजकता और व्यवस्था की स्थितियाँ उत्पन्न होनी आरंभ हो गई थी। लगभग अगर एक तरह से सोचा जाए, स्पष्ट प्रत्यक्ष नहीं है, लेकिन अगर हम लोग इसको थोड़ा बारीक तरीके से समझने का प्रयास करें तो अभी भी तो स्थितियाँ वही हैं। ब्रिटिश सरकार, भारत में केंद्र सरकार अर्थात वायसराय और उसकी परिषद, यह भारत सचिव के माध्यम से, भारत सचिव के माध्यम से ब्रिटिश सरकार के प्रति उत्तरदायी था। प्रांतों के गवर्नर यानी कि प्रांतीय सरकार, प्रांतीय गवर्नर अब ब्रिटिश सरकार के प्रतिनिधि के रूप में काम करना आरंभ कर चुके, करने वाले थे। प्रतिनिधि ब्रिटिश सरकार के प्रतिनिधि के रूप में काम कर रहे थे। इन दोनों के मध्य कोई तालमेल नहीं विशेष रूप से रह गया था, क्योंकि विषयों का विभाजन कर दिया गया था, तालमेल नहीं था। तो कहीं ना कहीं शासन व्यवस्था में सुधार बहुत ज़बरदस्त तरीके से इस अधिनियम के तहत लाया गया था। लेकिन ये जो एक पॉइंट है कि भारत सचिव के माध्यम से ब्रिटिश सरकार के प्रति उत्तरदायी था वायसराय और गवर्न, प्रांतीय गवर्नर भी कहीं ना कहीं ब्रिटिश सरकार के भी ही प्रति उत्तरदायी था। दोनों का रिपोर्टिंग अथॉरिटी जो था, दोनों भाग का जो रिपोर्टिंग अथॉरिटी था वह था ब्रिटिश सरकार। तो कहीं ना कहीं 1773 के रेगुलेटिंग एक्ट से समानता मिलती है इस एकमात्र एक छोटे से बिंदु पर। अगला प्रावधान था बर्मा को भारत से अलग किया जाना। इसकी अनुशंसा, इस अवधारणा को सबसे पहले कांग्रेस ने अपने प्रथम अधिवेशन में प्रस्तुत किया था। बर्मा को अलग किया जाना, अलग किया जाना, इसकी अनुशंसा, इसका, इससे संबंधित बातें या विचारों को सबसे पहले कांग्रेस ने अपने प्रथम अधिवेशन में प्रस्तुत किया था। कांग्रेस के प्रथम अधिवेशन से इसका संबंध है। अधिवेशन में साइमन कमीशन ने भी अपनी रिपोर्ट में इस प्रस्ताव को पेश किया था। इस प्रकार कांग्रेस के प्रथम अधिवेशन और साइमन कमीशन से इसका सीधा संबंध है। अंततोगत्वा बर्मा को अलग कर दिया गया। सिंध और उड़ीसा को प्रांत का दर्जा, साइमन कमीशन की रिपोर्ट से इसका संबंध है, क्योंकि साइमन कमीशन ने जो अपनी रिपोर्ट प्रस्तुत की थी उसमें इस बात की चर्चा की थी, की गई थी कि, कि सिंध और उड़ीसा को पृथक करके एक अलग प्रांत का दर्जा दिया जाए।
जिन्ना की चौदह सूत्री मांगों में भी इस बात की चर्चा की गई थी कि बंबई से सिंध को अलग कर दिया जाए, जिन्ना की चौदह सूत्री मांगे। मांगों में ज़िक्र। इस प्रकार इतिहास की दो घटनाओं से इस प्रावधान का संबंध है। आगे बात करते हैं। भारत परिषद को भंग कर दिया गया। भारत परिषद को भंग करते किया गया, जिसकी अवधारणा कांग्रेस ने अपने प्रथम अधिवेशन में प्रस्तुत की थी। भारत परिषद को भंग कर दिया गया, को भंग कर दिया गया दिया गया। संघीय न्यायालय का गठन किया गया, का गठन या स्थापना। संघीय न्यायालय की स्थापना दिल्ली में की जानी थी। एक एक अक्टूबर उन्नीस से इसने कार्य करना आरंभ कर दिया। एक अक्टूबर उन्नीस से इसने कार्य करना आरंभ कर दिया। इसकी, इसको दिल्ली में स्थापित किया गया था। स्थापना। संघीय न्यायालय की अव, के गठन की अवधारणा दूसरे गोलमेज सम्मेलन में प्रस्तुत की गई थी अंग्रेज़ी सरकार के द्वारा। अर्थात दूसरे गोलमेज सम्मेलन से इसका संबंध है। इसके तहत दिल्ली में एक संघीय न्यायालय की स्थापना की जानी थी, जिसको प्रारंभिक क्षेत्राधिकार प्रारंभिक क्षेत्राधिकार और परामर्शदात्री क्षेत्राधिकार दिए गए थे। इसके निर्णय के विरुद्ध प्रीवी काउंसिल में निर्णय के विरुद्ध विरुद्ध प्रीवी काउंसिल में अपील की जा सकती थी। प्रीवी काउंसिल में अपील की जा सकती थी। इसमें एक मुख्य न्यायाधीश मुख्य न्यायाधीश और छह, अधिकतम छह अन्य न्यायाधीश की व्यवस्था की गई थी। अन्य न्यायाधीशों की व्यवस्था की गई थी। इस प्रकार इस संघीय न्यायालय में पहले मुख्य न्यायाधीश जो थे, वो थे मॉरिस गवेयर। मॉरिस गवेयर। अन्य छह न्या, अन्य छह न्यायाधीशों में दो भारतीयों को भी जगह दी गई थी, वो थे एम एस सुल्तान और एम आर जैकब। इन दो भारतीयों को अन्य न्यायाधीश बनाया गया था, अर्थात अन्य छह सदस्यों में जो कि अन्य न्यायाधीशों के लिए निर्धारित था, उन, उनमें इन दो भारतीयों को भी जगह दी गई थी। इसके आधार पर 1937 में आम चुनाव करवाए गए इसी अधिनियम के आधार पर। 11 ब्रिटिश प्रांतों, छह कमिश्नरी क्षेत्रों में चुनाव करवाए गए। 11 क्षेत्रों में 11 प्रांतों में विधानसभा का गठन किया गया। 1937 में आम चुनाव का आयोजन किया गया।
11 प्रांतों में विधानसभा का गठन, विधानसभा का गठन किया गया। 6 प्रांतों में द्विसदनीय विधायिका गठित की गई थी, द्विसदनीय विधायिका की स्थापना। वो 6 प्रांत की अगर हम लोग बात करें तो वो 6 प्रांत बम्बई, मद्रास, असम, बंगाल, बिहार और संयुक्त प्रांत थे। संयुक्त प्रांत थे। 6 प्रांतों में द्विसदनीय विधायिका का गठन किया गया। इस प्रकार भारत शासन अधिनियम 1935 के प्रमुख प्रावधान यही थे। और इस अधिनियम का आरंभ में कांग्रेस ने भी, कांग्रेस के प्रमुख नेताओं ने भी व्यापक तरीके से विरोध किया। हालाँकि बाद में स्वीकार कर लिया, कोई विशेष विरोध नहीं किया गया इसके विरोध में। आरंभ में जो 1934 तक विरोध किया गया बस उतना ही था। उसके बाद इसको कहीं ना कहीं स्वीकार करते हुए उन्नीस सौ सैंतीस में आम चुनाव आयोजित किए गए, जिसमें भारतीयों ने बढ़ चढ़कर हिस्सा लिया और 8 राज्यों में, 8 प्रांतों में कांग्रेस ने अपनी सरकार बनाई, जिसको हम लोग अगले अध्याय में सीख-, समझने का प्रयास करेंगे कि किन-किन प्रांतों में किन-किन नेताओं के नेतृत्व में सरकारें गठित की गईं। फिलहाल उन जो दो वर्ष पैंतीस तीसरे गोलमेज सम्मेलन के तुरंत बाद जो प्रमुख प्रतिक्रियाएँ इस अधिनियम के विरुद्ध दी गई, उनमें सबसे प्रमुख नाम आता है जवाहरलाल नेहरू का।
जवाहरलाल नेहरू का। यह प्रश्न बीपीएससी में पूछा भी जा चुका है कि अनेक ब्रेकों वाली यह एक रेलवे इंजन है, जिसकी बात हम लोग भारत शासन अधिनियम 1935 के रूप में कर रहे हैं। उसका कारण है कि दो कारण थे जिसके आधार पर नेहरू ने यह कथन दिया था। पहला कारण था प्रांतों में स्वायत्तता। प्रांतों में स्वायत्तता सिर्फ़ नाम के लिए दी गई थी। वास्तविक रूप से समझने का प्रयास करें तो भारतीय मंत्रियों को कोई विशेषाधिकार नहीं प्रदान किए गए थे। अंतिम वीटो निर्णय जो था वह गवर्नर में निहित था। तो कहीं ना कहीं भारतीय वहाँ भी लाचार हो गए थे, वहाँ पर भी अंग्रेज़ी सरकार की बात मानने के लिए बाध्य थे। दूसरी बात, जितने भी विशेषाधिकार थे, चाहे केंद्र सूची से संबंधित हो, चाहे प्रांतीय विषय से संबंधित हो, चाहे समवर्ती सूची से संबंधित हो, चाहे आपातकाल स्थिति में लिए जाने वाले निर्णयों से संबंधित हो या अवशिष्ट शक्तियों से संबंधित हो, वायसराय और गवर्नरों के समक्ष समक्ष भारतीय प्रभावहीन हो गए थे, प्रभावहीन। इसलिए पंडित नेहरू ने यह कथन दिया, यह अब सिर्फ़ नाम के लिए स्वायत्तता है, हमें कोई विशेषाधिकार तो दिया गया है ही नहीं, तो यह नाम के लिए रेलवे इंजन है, यह अधिनियम नाम के लिए रेलवे इंजन है, इसको प्रभावहीन करने के लिए इसमें बहुत सारे ब्रेक दिए गए हैं। और वो उस ब्रेक की तुलना वायसराय और गवर्नर को दिए गए विशेषाधिकारों से की पंडित नेहरू ने, जो वायसराय और गवर्नरों को दिया गया था। जिन्ना ने भी इसका विरोध किया, मोहम्मद अली जिन्ना ने, मोहम्मद जिन्ना ने। उन्होंने कहा कि यह मूल रूप से सड़ा हुआ और बेकार अधिनियम है जो स्वीकार करने के लायक नहीं है। तो इस प्रकार, हाँ, एक बात इस पूरे प्रावधान में छूट गई थी, वो अभी याद आया तो हम बता देते हैं आप लोगों को कि सांप्रदायिक प्रतिनिधित्व प्रणाली को जारी रखा गया। सांप्रदायिक प्रतिनिधित्व प्रणाली को जारी रखा गया, जारी रखा गया। इस प्रकार भारत शासन अधिनियम के प्रमुख प्रावधानों पर हम लोगों ने चर्चा कर दी। अगले वीडियो में कुछ नया सीखने का प्रयास करेंगे, कुछ नया समझने का प्रयास करेंगे और स्वतंत्रता संग्राम से संबंधित अध्यायों की समाप्ति की तरफ एक कदम बढ़ाएँगे। तब तक के लिए जय हिंद।